अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे। आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी खीर कैसे बनाई जाती है, चावल और Gajar Ki Kheer कैसे बनाई जाती है दूध में। चलिए खीर बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन लेंगे, उसमें थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे। एक डेढ़ गिलास के करीब पानी शामिल करेंगे और इसे गर्म करेंगे। अब इसमें एक पाव जो चावल, टोटा चावल जो होते हैं, वो मैंने भिगो के रखे हुए थे पहले दो घंटे। अब इनको पानी में शामिल करेंगे और इसे बॉयल करेंगे। खीर में जल्दी गल जाते हैं और खीर भी मज़े की बनती है। आप लोग भी मिक्स खीर इतनी अच्छी नहीं बनती जितनी दूध की खीर चावलों के साथ अच्छी बनती है। को नाइन्टी परसेंट तकरीबन इसे पकाएंगे पानी में। चावल हमारे पक रहे हैं, चावल हमारे गल गए हैं। अब हम इन्हें चेक करते हैं। ये देखें, चावल हमारे नाइन्टी परसेंट कुक हो चुके हैं। अब हम और पानी भी इनका खुश्क हो चुका है। अब हम इसमें दूध शामिल करेंगे। तकरीबन चार किलो दूध है जो मैं इसमें शामिल करूँगी। ये दूध मैं शामिल कर रही हूँ इसमें। ये चार किलो हम दूध इसमें शामिल करेंगे। ये मेरे पास कुछ सेव पड़ा था दूध और कुछ मैंने ये खालस दूध है जो मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। बॉयल किया हुआ दूध नहीं है इसमें, कच्चा दूध है भैंस का। अब हम इसे आहिस्ता आहिस्ता मिक्स करेंगे और अब हम इसमें चार से पाँच इलायची शामिल करेंगे और थोड़ा सा नमक शामिल करेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। चमचा चला चला के पकाते जाएंगे। चम्मच आपने रोकना नहीं है, चम्मच आपने साथ साथ चलाते रहना ताकि ये, ये दूध नीचे ना लग जाए। तो आप लोगों ने साथ साथ चम्मच चलाते रहना। और अब इस इसमें हम एक प्याली गाजर शामिल करेंगे। आप लोग भी ये बना कर ज़रूर ट्राई करना, बहुत मज़े की खीर बनती है चावल और गाजर की, खालस दूध में बनाएं। खीर हमारी पकना स्टार्ट हो चुकी है। अब हम इसमें इसको तो आप एक से दो घंटे मज़ीद पकाएंगे, जब तक ये दूध खुश्क नहीं हो जाता तब तक इसे पकाएंगे, मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। ये देखिए चावल मिक्स होना स्टार्ट हो चुके हैं दूध में। इसे तब तक पकाएंगे जब तक दूध खुश्क नहीं हो जाता, कम मकदार में नहीं रह जाता। फिर हम इसमें शुगर शामिल करेंगे।
ये देखें चावल कितनी अच्छी तरह मिक्स हो गए हैं इसमें। खीर को पकते हुए एक से डेढ़ घंटा हो गया है। अब हम इसमें चीनी शामिल करेंगे, जो कि आप अपने टेस्ट के मुताबिक शामिल कर सकते हैं। मैं एक प्याली शामिल करूँगी, अगर मुझे कम लगी तो मैं और इसमें शामिल कर लूँगी। आप लोग भी अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें शामिल करके मिक्स करना। जब दूध खुश्क हो जाए तब चीनी शामिल करना है इसमें। चीनी भी अपना पानी छोड़ती है। फिर इसे पाँच से दस मिनट पकाएंगे। और ये देखें हमारी कितनी मज़ेदार सी खीर बन के तैयार हो चुकी है। और अब हम इसे डिश आउट करते हैं। आप लोग भी ये रेसिपी ज़रूर बनाना। मैंने डिश डिश आउट कर लिया है। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले और मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएं कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।